फुल स्क्रीन डिस्प्ले या नविगेशन पार को कैसे इनेवल या डिसेवल करना है रेडमी के उन डिवाइस पर जिन पर यह पहरे से हमें इनेवल नहीं मिलता है जी हां बहुत आरे उजिएस का कमेंड आ रहा है कि भाई मिवाई 11 जब से आया है हम नविगेशन पर को इने पाने वाला हूं कि आपको कैसे इनेवल करना है उन डिवाइसों में यह पहले से आपको मिला ही नहीं है तो मैं यहां पे दिखा दू रिटमील 11 पहले से हमें मिल जाता है एडिसउल के अंदर जब्कि यहां पर देखने को नहीं मिलता है अगर आप कोई औफिसल रोम यूज करो मैं आपको बाद में बता दूँगा ठीक है इसका दिविदी भी अवेल वल है सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से एक एप डाउलोड करना है जिसका नाम है प्रजेक्ट ट्रेवल इससे डाउलोड करके आपको यह चिक करना है कि आप जो रोम यूज कर रहे हो वो राट इंवन कि यहां सब्सक्रा सुटेक्ट ध्रीके और खाशनलु जाता है जिसकी बज affect से प्रेयरी दिस्प्लेगनर को सब्सक्राल्च वब चाईबर नहीं हो पा है ट्याए कि एप यह चेक करना है आपको पार की जरूरत पड़ेगी और आपका फोन रूट होना बहुत ज़्यादा जरूरी है यह कंपलसर यह बीडाउट इसके नहीं हो पाएगा ठीक है और कई सारे डिवाइसों के लिए मैजिक्स का मोड्यूल भी अवेवल है नेब बार को इनेवल और डिसेवल करने के लिए लेकिन को डिवाइसों के लिए अवेवल नहीं है तो मैं इनुवरसल पर बता रहूं आपका कोई सब्सक्राइब करना चाहते हो यह फीचर तो से मैठेड आपको फॉलो करना है रूट क इससे प्रमिसन दे दिया था जिसके वहाँनिन प्रमिसन नहीं लिया है मैं मैं आपको इसेम जीज अपको बताने वह हुँ है अगर यापका आपका non-travel roam है ठीक है आपने project travel में चेक किया वहां पर आपका non-travel निकला तो आपको system open करना है और यहां पर इस build probe को open करना है इस note editor पर ठीक है यह के लिए लेकिन अगर आपका travel है तो आपको यहां पर वेंडर को open करना है और इसको इसे टूस्ता करना है और सिश्टम के वेश्टिक करना है थो मेंडर के वीवल इटिक करना है अब सबसे पहले नीचे के अ चार्या जाना है और इस it के section पर आना और यहां पे एक line आपको जो write करनी है जिसको जैसे आपका जो never enable होगा या फिर enable है तो आप उसे disable भी कर पाओगे यहां पे आपको लिखना होगा सब कुछ spawn में वह है आपका q e m u dot a h w dot m a i n k e y s equal to 0 यहां पे इतना write कर लेने के बाद save कर देना है complete हो जाने के बाद आप बाहर निकल सकते है exit और अपने फोन को एक वाई reboot कर लेना है मैं आपको दिखा दू कि मेरा भी भी निब बार यहां पे इनेवल नहीं है या फिर full screen display वाला features devices device reboot हो जाने के वाद आपको फिर से आना है settings की ओर और additional की ओर जाना है और आप यहां पर देखो आगे कि full screen display का feature साथ इनेवल हो गया और निब बार भी यहां पर आ गया है यहां इनेविगेशन बार अब चाहो तो यहां पर जेस्टर जो इसका है वो यूज कर सकते कुछ इस तरीके से यह काम करेगा fully full support करेगा या भी आप निविगेशन बार को यहां पर इनेवल कर पाओगे अब अहीं बात कि जिन डिवाइसों में यह मिला है लेकिन आप hardware की यूज करना चाहते हो इस software की को यूज नहीं करना चाहते हो नहीं जेस्टर को यूज करना चाहते हो तो उनके लिए क्या करना है same condition होगी, phone को route कर लेना है और साथिया ES file manager को आपको download कर लेना है उसका इसे route की permission हे जो दे दिनी है Permission देने के बाद Internal को Open करना है, Storage पर Type करना है, Sales पर Type करना है और Again अगर आपका Traveal Support है तो आपको Vendor Open करना है अगर आपका Non Traveal है तो आपको यहाँ पर System Open करना है तो मैं Traveal है मैं Vendor को Open करूँगा, वहाँ पर Build Probe मिलेगा उसे Enable करना है और इसे भी मैं Enable करूँगा, उसके बाद फिर से Edit के Session पर आउँगा और जहां पर भी यह Line आपको दिखी वही पहले से Already आपको Find करना है तो इस Zero को Delete करके आपको यहाँ पर One कर देना है आपको पूरे Line को Delete करने के जुरूत नहीं है बस Zero को One कर देना है अगर आपको Disable करना है तो और उसके बाद Save कर देना है Save complete हो जाने के बाद आप Exit कर सकते हो और अपने device को एक बाद फिर से Reboot पे Tap करके Reboot कर देना है आपको device on हो जाने के बाद इसे आपको जो Unlock करना है और यहाँ पर एक Most Important चीज है आगे बढ़ने से पहले वह है चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आपने भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो Notification को Enable कर लो में ठीक है तो इससे भी आपने बार को Enable कर पाऊगे अब आते हैं आगे की ओर सेटिंग की ओर चलते हैं और फिर से आते हैं additional की ओर अब आप यहाँ पर देखो कि जो display में जो features था Full screen display का जिसे मैंने Enable किया था वह यहाँ पर Disable हो गया तो यहाँ पर मैंने आपको बता देखिए कि इसे Enable कैसे करना है साथ से इसे Disable कैसे करना है अगर वह travel support है तो क्या करना होगा अपर non-travel है तो क्या करना होगा और आपको समझ में आ गया है और आपके लिए 100% working है तो comment करके ज़रूर बताए कि हाँ आपके लिए work कर रहा है फिर भी कोई problem आती है तो उसके लिए आप comment कर सकते हो वीडियो को like करें और दोस्तों क्या share करना बिल्कुल इनना भूले है ठीक है सब मिलते नेक्स वीडियो में बाबाई